Hello students, hi, welcome back to my channel LEARNING WITH DIVYA। आज हम करेंगे स्टूडेंट TGT GIC 2021 के लिए मॉडल पेपर नंबर टू। इससे पहले मैंने मॉडल पेपर नंबर वन कराया है, तो जिन भी स्टूडेंट्स ने वो वीडियो नहीं देखी है वो देख सकते हैं। और 50 वीडियोस अराउंड अभी लेटेस्ट कराई हैं, जिसमें बहुत सारे प्रैक्टिस सेट मैंने सॉल्व करवाए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करवाए हैं, तो उन्हें भी आप देख सकते हैं, वो डेफिनेटली आपको हेल्प करेंगे। ओके, तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं। आज है मॉडल पेपर नंबर टू और आज का हम क्वेश्चन देख लेते हैं। उससे पहले हम जो कल मैंने लास्ट क्वेश्चन कराया था मॉडल पेपर नंबर वन में, उसमें मैंने यहाँ पर जो है कैल्सीफेरॉल को आपको एंटी स्कॉर्बिटिक बता दिया था। जी नहीं, कैल्सीफेरॉल आपके एंटी रिकेटिक होगा, बिल्कुल सही बात है। ऑब्वियसली विटामिन डी है, विटामिन डी का साइंटिफिक नेम कैल्सीफेरॉल है, तो फिर आपके उसकी कमी से रिकेट्स होता है। लेकिन कभी कभी क्या होता है ना, एक फ्लो में मैं पढ़ा रही होती हूँ तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है एक आध क्वेश्चन में, तो उसको माइंड मत करना है स्टूडेंट। लेकिन हाँ, अगर मुझे पता है तो मैं ठीक करवा दूंगी। कैल्सीफेरॉल एंटी रिकेटिक फैक्टर हो जाएगा। ओके, एंड एक क्वेश्चन और था जिसमें बच्चों को कुछ समस्या थी कि कौन सा स्त्री, मैंने इसमें पूछा है कि कौन सा स्त्री प्रजनन अंग नहीं है। तो प्रजनन अंग पूछा मतलब आपसे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पूछा, तो भाई डिंब ग्रंथियां भी हैं, डिंब वाहिनियां भी हैं, गर्भाशय भी है, लेकिन प्रोजेस्ट्रॉन नहीं है। प्रोजेस्ट्रॉन क्या है? हार्मोन है, फीमेल सेक्स हार्मोन है। कौन सा हार्मोन है? फीमेल सेक्स हार्मोन है। टेस्टोस्टेरोन मेल सेक्स हार्मोन होता है, लेकिन प्रोजेस्ट्रॉन फीमेल सेक्स हार्मोन है। तो अगर ये मैंने वैसे यही आंसर बताया है, लेकिन कोई भी डाउट ना रहे तो इसके लिए मैं यहाँ क्लियर कर देती हूँ। चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। Now the first question is, एक नैनोमीटर बराबर होता है। नैनोमीटर किसके बराबर होता है? नैनोमीटर समझते हैं ना आप, बहुत सूक्ष्म मात्रक, बहुत छोटी इकाई, लंबाई की बहुत छोटी। तो नैनोमीटर लंबाई का एक बहुत ही सूक्ष्म मात्रक होता है जिसे आप एनएम से संकेत करते हैं, मतलब एनएम से प्रदर्शित करते हैं। एनएम इसका साइन है। क्लियर हो गया? तो एक नैनोमीटर जो होता है मीटर का एक अरबवां भाग होता है, मतलब इतना छोटा होता है। तो आप समझ लीजिए एक नैनोमीटर जो होता है ten to the power minus nine metre के बराबर होता है। Ten to the power minus nine metre के बराबर होता है एक नैनोमीटर। समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक माइक्रॉन, माइक्रॉन समझते हैं आप? आप फाइबर्स पढ़ते हैं तो फाइबर्स की आप लंबाई बताते हैं ना, तो स्टेपल फाइबर्स की लंबाई आप माइक्रॉन्स में बताते हैं। तो एक माइक्रॉन लंबाई प्रदर्शित करता है कितनी, जिसको आप इस तरीके से म्यू से जो है आप लाइक that ऐसे करके म्यू से प्रदर्शित करते हैं, इसका साइन होता है। तो एक माइक्रॉन जो होता है वो ten to the power minus four centimetre लंबाई प्रदर्शित करता है। कितनी करता है? Ten to the power minus four centimetre लंबाई प्रदर्शित करता है। इसमें आपके ऑप्शन हो जाएगा option number B. Okay, now the next question is, ऊष्मा की इकाई इनमें से कौन सी नहीं है? ऊष्मा मतलब हीट, हीट की इकाई और क्या नहीं है? हीट की इकाई सेंटीग्रेड नहीं है। सेंटीग्रेड आपकी तापमान की, टेम्परेचर की यूनिट है, लेकिन हीट की इकाई सेंटीग्रेड नहीं है, इसलिए ये ऑप्शन सही है। जबकि कैलोरी, जूल, अर्ग ये सब ऊष्मा की इकाई है, ऊष्मा को इसमें मेजर किया जाता है, लेकिन सेंटीग्रेड में टेम्परेचर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य, मतलब एक किलोमीटर में कितने मीटर्स होते हैं? तो आपके थाउजेंड मीटर्स होते हैं। अगर मैं पूछूं थाउजेंड मीटर्स में कितने किलोमीटर्स होते हैं, तो एक किलोमीटर होते हैं। समझ में आ गया? तो thousand metre. Now the next question is, atmospheric pressure की इकाई क्या है? मतलब आपके जो पारिस्थितिकी दबाव है, जो प्रेशर है एटमॉस्फेयर का, उसकी यूनिट क्या है? तो स्टूडेंट उसका जो एसआई मात्रक होता है वो बार होता है, ठीक है, बार। समझ में आ गया कितना होता है? बार। तो आपके इसमें ऑप्शन हो जाएगा bar. Now the next question is, लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है? लंबाई की सबसे ज्यादा न्यूनतम इकाई क्या है? तो आपके लंबाई की जो न्यूनतम इकाई होती है स्टूडेंट वो फर्मी मीटर होती है। देखिए सबसे पहले होता है एक माइक्रोन, जो कि आपके आ जाता है एक माइक्रोन, ठीक है, जो कि आपके आता है ten to the power minus six centimetre, sorry metre के बराबर। एक नैनोमीटर कितना हो गया? Ten to the power minus nine metre. एक angstrom ten to the power minus ten metre. एक fermimetre ten to the power minus fifteen metre. तो आपके फर्मी मीटर कितना हो जाएगा? Ten to the power minus fifteen metre, सबसे न्यूनतम इकाई लंबाई की, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। Now the next question is student, ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र कौन सा है? जिससे आप ध्वनि की तीव्रता को मापते हैं तो वो तो होता है आपके ऑडियोमीटर। कौन सा होता है? ऑडियोमीटर। तो इसमें आपके ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, ऑडियोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। वायु की गति मतलब स्पीड, एयर की स्पीड को किसके द्वारा नापा जाता है? तो एनीमोमीटर से एयर की स्पीड नापी जाती है, वायु का वेग नापा जाता है एनीमोमीटर। समझ में आ गया? वायु की गति एनीमोमीटर से नापी जाती है, मापी जाती है। रक्त दाब मापने का यंत्र क्या है? ब्लड प्रेशर किससे मेजर किया जाता है? तो स्फिग्नोमीटर से, आपको पता है। ब्लड प्रेशर को मापने का यंत्र क्या है? स्फिग्नोमीटर। वायुमंडल की आर्द्रता, ह्यूमिडिटी को किससे मापा जाता है? अभी हमने बात करी थी स्पीड, अब हम बात कर रहे हैं वायुमंडल की आर्द्रता किससे नापी जाती है? तो हाइग्रोमीटर से। किससे मापी जाती है? आपके हाइग्रोमीटर से, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, दूध के घनत्व को मतलब डेंसिटी ऑफ मिल्क को किसके द्वारा मापा जाता है? तो ऑब्वियसली लैक्टोमीटर। किससे मापा जाता है? लैक्टोमीटर के द्वारा मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडलीय दाब को मापने में किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? अब आपको एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में बताना है। अभी हमने क्या क्या पढ़ा? स्पीड पढ़ी, किससे मापते हैं, फिर हमने पढ़ी ह्यूमिडिटी किससे मापते हैं एटमॉस्फेयर की। अब हम पूछ रहे हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को किससे मापा जाता है? तो बैरोमीटर से। किससे मापा जाता है? आपके बैरोमीटर से, ऑप्शन नंबर बी। ओके, भूकंप की तीव्रता किससे मापी जाती है? जो भूकंप आता है वो तीव्र, कितनी तीव्रता से आया है, ये किस पैमाने पर मापा जाता है? तो आपको पता ही है रिक्टर पैमाने पर मापा जाता है। किस पर पैमाने पर मापा जाता है? रिक्टर स्केल होता है, जिसपे आप स्पीड को नापते हैं कि भूकंप, अर्थक्वेक कितनी स्पीड से आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, रिक्टर पैमाना मापने के लिए प्रयोग होता है। रिक्टर पैमाना किसको मापने के लिए प्रयोग होता है? तो भूकंपीय लहरें, मतलब किस कैसी वेव्स थी भूकंप की, उसको मापने के लिए यूज होता है, option number C. Next question is, seismograph क्या रिकॉर्ड करता है? साइज्मोग्राफ जो है वो आपके भूचाल, भूकंप को रिकॉर्ड करता है। तो भूकंप को रिकॉर्ड करने का जो यंत्र है वो क्या है? साइज्मोग्राफ, ठीक है, या सिस्मोग्राफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सही सुमेल कीजिए, फैदोमीटर, बैरोमीटर, हाइग्रोमीटर, अल्टीमीटर। तो फैदोमीटर क्या है? फैदोमीटर से देखिए समुद्र की गहराई नापते हैं, ठीक है। बैरोमीटर से अभी मैंने आपको बताया क्या नापते हैं, वायुमंडलीय दाब, प्रेशर। हाइग्रोमीटर से ह्यूमिडिटी, वायुमंडल में ह्यूमिडिटी कितनी है, नम, नम्र आर्द्रता कितनी है, नमी कितनी है, इसको मापते हैं। अल्टीमीटर से क्या नापते हैं? अल्टीमीटर से हम समुद्र के तल से विमान की ऊंचाई मापते हैं, ठीक है। समुद्र के तल से विमान की जो आपके एयरप्लेन है कितनी ऊंचाई है विमान की, वो मापते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट। आपके सामने एक अजर्शन है कि भाई हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है। क्यों वरीयता दी जाती है? क्योंकि हल्के रंग ऊष्मा को कम एब्जॉर्ब करते हैं। बिल्कुल सही बातें हैं, दोनों ही बातें एकदम करेक्ट हैं। और आर ए का सही स्पष्टीकरण है कि भाई गर्मियों में हम बहुत लाइट कलर्स पहनते हैं, अगर डार्क कलर्स पहनेंगे जैसे ब्लैक कलर है, डार्क कलर, वो क्या करते हैं, वो हीट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं तो हमें और गर्मी लगेगी। लेकिन हम लाइट कलर्स को पहनते हैं गर्मियों में, ठीक है, क्योंकि वो ऊष्मा को, हीट को कम एब्जॉर्ब करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पसीने का मुख्य उपयोग क्या है? पसीना क्या करता है आपकी बॉडी में? पसीना आपकी बॉडी में जो है ताप नियंत्रित करता है। ऑप्शन नंबर ए, बी नहीं, ऑप्शन नंबर ए, शरीर का ताप नियंत्रित रखने में, मतलब टेम्परेचर को कंट्रोल करता है पसीना हमारी बॉडी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिट्टी के घड़े में किस क्रिया के कारण जो है आपके जल ठंडा बना रहता है? आप मिट्टी के घड़े में पानी रखते हैं गर्मियों में, तो क्यों? क्योंकि उसमें इवेपोरेशन होता रहता है। देखिए मिट्टी के घड़े की जो दीवारें होती हैं उसमें बहुत सारे छोटे छोटे छेद होते हैं, आपको पता है। इन छेदों से पानी रिसता रहता है, जिसकी वजह से जो आपके घड़े की सतह होती है, बेस होती है, वो हमेशा गीला रहता है और जो छेद से पानी निकलता रहता है उसका वाष्पोत्सर्जन होता रहता है, मतलब इवेपोरेशन होता रहता है, वो इवेपोरेट होता रहता है वाटर, जिस वजह से आपकी जो सतह है वो ठंडी होती रहती है और आपका जो पानी है उसका टेम्परेचर गिर जाता है और पानी ठंडा बना रहता है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, मिट्टी के घड़े में इस वजह से जल ठंडा रहता है। गर्मी के मौसम में आप पंखा चलाते हैं, आपको आराम महसूस होता है, क्यों? क्योंकि हमारा पसीना जो है वो बहुत तेजी से इवेपोरेट हो जाता है, वाष्पीकृत हो जाता है। Option number B. Next question, ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ आप जब ऊंचाई पर जाते हैं तो जल का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो घटता जाता है, ठीक है। लेकिन क्यों? क्योंकि ऊंचाई के साथ साथ वायुमंडलीय दाब बढ़ता है। देखिए गलत, जैसे जैसे हम अर्थ से ऊपर की ओर जाएंगे तो जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो घटता जाता है, बढ़ता नहीं है, घटता जाता है। और जैसे जैसे वायु के घटते दबाव के साथ साथ आपका जो जल का बॉइलिंग पॉइंट है वो भी घटता जाता है। तो ए सही है, आर गलत है, ठीक है। इसमें आपके ए सही है बट आर गलत है, वायुमंडलीय दाब घटता है, बढ़ता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है पर हम उसको फील नहीं कर पाते, क्यों? हम उसका अनुभव नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि भाई वायुमंडल क्या है, एटमॉस्फेयर क्या है जिसमें हम रहते हैं, हमारे चारों ओर क्या है, वायुमंडल ही है ना, वो हमारे ऊपर हर दिशा से दबाव डालता है, लेकिन हम वो प्रेशर फील नहीं कर सकते क्योंकि जो हमारा ब्लड प्रेशर है वो इस बाहर के दबाव को संतुलित कर देता है। क्या कर देता है हमारा ब्लड प्रेशर? इस बाहर के दबाव को संतुलित कर देता है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। लेकिन जैसे जैसे हम वाटर के अंदर जाते हैं, वाटर के बहुत डीप होते चले जाएंगे, जो बाहर का प्रेशर है वाटर का वो आपको फील होगा। क्यों? क्योंकि जो जल का जो बाहरी प्रेशर होता है वो हमारे नॉर्मल ब्लड प्रेशर से ज़्यादा होता है, वो हमारे नॉर्मल ब्लड प्रेशर से ज़्यादा होता है। लेकिन एयर का जो ब्लड प्रेशर है, जो एयर का प्रेशर है वो क्या है, कम है। हमारा जो रक्त का जो आपके दबाव है वो ज़्यादा है, वो बैलेंस कर देता है ब्लड, ठीक है, इसलिए हमको फील नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेशर कुकर में आपके खाना जल्दी क्यों पक जाता है? क्योंकि भाई अधिक दाब पर पानी अधिक टेम्परेचर से उबलने लगता है। आप पूरा प्रेशर देते हो ना, इसलिए अधिक टेम्परेचर पर खाना जो है हमारा जल्दी पक जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्मियों में सफ़ेद कपड़े क्यों पहनते हैं, क्यों आरामदायक होते हैं? क्योंकि वो क्या करते हैं, हमारे ऊपर पड़ने वाली सारी ऊष्मा को परावर्तित कर देते हैं, मतलब एब्जॉर्ब नहीं कर देते हैं, वापस कर देते हैं, एब्जॉर्ब नहीं करते। वहीं आप ब्लैक कलर के कपड़े पहन लेंगे तो क्या होगा, वो हीट को एब्जॉर्ब कर लेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक अजर्शन है कि प्रेशर कुकर में एबोनाइट का हत्ता लगा होता है, मतलब हैंडल लगा होता है प्रेशर कुकर में, क्योंकि एबोनाइट मजबूत होता है। दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। जब आप खाना बनाने के जो बर्तन होते हैं, कोई भी प्रेशर कुकर हो गया, कोई पैन हो गया, तो उसमें लकड़ी या एबोनाइट के हैंडल लगाए जाते हैं, क्योंकि ये क्या होते हैं, बैड इंसुलेटर होते हैं, मतलब ऊष्मा के कुचालक होते हैं। ये ऊष्मा को, हीट को बहुत जल्दी एब्जॉर्ब नहीं करते। अगर आप आयरन का लगा देंगे तो वो हीट को एब्जॉर्ब कर लेगा, गर्म हो जाएगा, आपका हाथ जल जाएगा। तो आपकी दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ठीक है। इसलिए एबोनाइट या लकड़ी का लगाया जाता है, क्योंकि वो बैड इंसुलेटर है, वो जल्दी से क्या करते हैं, हीट को एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। जब आप पानी को जीरो डिग्री सेल्सियस से टेन डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं तो उसका आयतन क्या हो जाता है? उसका आयतन बढ़ेगा, घटेगा, बदलेगा ही नहीं, या पहले घटेगा फिर बढ़ेगा? स्टूडेंट, जब आप जीरो डिग्री सेल्सियस से टेन डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं तो पानी का आयतन पहले घटता है और फिर बढ़ता है। इसमें आपके ऑप्शन हो जाएगा option number D. Next question, ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि वुलन फाइबर प्रोटीन के बने होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है, और ऊष्मा के कुचालक होते हैं, बैड इंसुलेटर ऑफ हीट होते हैं, बिल्कुल दोनों ही बातें एकदम सही हैं कि भाई हम वुलन फाइबर पहनते हैं, हमें क्यों हम जाड़ों में वुलन फाइबर पहनते हैं, ताकि हमारी जो अंदर की हीट है वो बाहर ना निकलने पाए, इसलिए हम वुलन फाइबर्स को पहनते हैं। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का आप दरवाज़ा खोल दीजिए तो क्या हो जाएगा? अगर आपने अपने रूम में रेफ्रिजरेटर रखा है, उसका दरवाज़ा खोल दिया तो क्या हो जाएगा? आपके कमरे को, आप अपने कमरे को थोड़ा सा ऐसी गैसें निकलती हैं जिससे आपके कमरे का टेम्परेचर बढ़ जाएगा और आपका कमरा गर्म भी हो सकता है, गर्म, थोड़ा गर्म हो जाएगा, ठीक है, ठंडा नहीं होगा क्योंकि उसमें से गैसें निकलती हैं जिसकी वजह से गर्मी बढ़ती है उस रूम में, फ्रिज वगैरह रख देते हैं आप तो। नेक्स्ट देखिए, डेसिबल इकाई का प्रयोग क्यों किया जाता है, डेसिबल इकाई का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो ध्वनि की आपके तीव्रता मापने में डेसिबल इकाई का यूज किया जाता है। डेसिबल यूनिट किसमें यूज की जाती है? ध्वनि की तीव्रता मापने में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जब दो लोग आपस में बातें कर रहे हैं तो कितने डेसिबल ध्वनि, मतलब जो नॉइज है, उत्पन्न होती है? लगभग थर्टी डेसिबल। अब आपको देखिए एक लिस्ट है, बता देती हूँ। कुछ लोग फुसफुसाहट करते हैं तो डेसिबल में नॉइज को मापते हैं तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेसिबल। नॉर्मल बातचीत जो होती है वो थर्टी टू सिक्सटी तक जाती है। आप बहुत चीख के चिल्ला के बात कर रहे हैं तो सत्तर से अस्सी डेसिबल।
ट्रक मोटरसाइकिल की कितनी होती है? 90 टू 95 डेसिबल। जो कारखाने वगैरह लगे होते हैं इनकी होती है 100 टू 110 डेसिबल। और जो ऑर्केस्ट्रा वगैरह में गाने बजते हैं, खूब धूम धड़ाका डीजे होता है, वो 110 टू 120 डेसिबल। और जेट विमान की होती है आपके 140 टू 150 डेसिबल। ये लिस्ट आप याद कर लेंगे, ठीक है। तो नॉर्मल जो जब दो, दो लोग आपस में बातें कर रहे हैं तो कितनी होगी साधारण बातचीत की, मैंने अभी आपको बताई 30 टू 60 डेसिबल, ठीक है। और यही सही होती है, हम इतना जो है सुन सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हम इतना ही अच्छा रहता है हमारे लिए, ज़्यादा तेज़ बातें करना नहीं सही रहता है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन मतलब डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एक नगर के लिए जो सुरक्षित ध्वनि प्रदूषण स्तर है वो कितना है? वो है 45 डेसिबल। निर्धारित किया है किसी भी नगर के लिए 45 डेसिबल। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला कंप्यूटर किसने बनाया था? बताइए, पहला कंप्यूटर किसके द्वारा बनाया गया था? तो 1837 में सबसे पहले चार्ल्स बेबेज ने कंप्यूटर की अवधारणा को मूर्त दिया था। उन्होंने जो है आपके द एनालिटिक, द एनालिटिकल इंजन की संज्ञा दी थी और उन्हें कंप्यूटर का जनक फादर भी बोला जाता है। तो चार्ल्स बेबेज ने आपके क्या बनाया था? पहला कंप्यूटर बनाया था। आप कंप्यूटर पढ़ते हैं, आपके सिलेबस में भी है आईसीटी वगैरह, इंफॉर्मेशन, जब आप कम्युनिकेशन एक्सटेंशन पढ़ते हैं तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर का जनक किसे कहते हैं? अभी हमने बात करी, चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद या दौरान ब्रिटिश वैज्ञानिक doctor Alan M Turing Colossus नामक प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर को उन्होंने डिजाइन किया था। कोलोसस नाम था उसका, ठीक है, और ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। तो आपके इसमें आ, नाम हो जाएगा doctor Alan M Turing during second world war. Mouse क्या है? मेमोरी है, सीपीयू है, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है। माउस एक इनपुट डिवाइस है। आप कोई भी जब डेटा कंप्यूटर में इन करते हैं, मतलब एंटर करते हैं, तो वो इनपुट डिवाइस होता है। जब आपको आंसर मिलता है तो उसको क्या बोलते हैं? आउटपुट डिवाइस है। जैसे माउस, माउस सॉरी माउस आपके इनपुट हो गया, माउस के थ्रू आप क्या करते हैं? कोई भी डेटा को इन करते हैं, ठीक है। और आउटपुट डिवाइस क्या हो गया? जो स्क्रीन है वो आपको क्या दे रही है? आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। तो ये मेमोरी माउस क्या हो गया आपके? इनपुट डिवाइस है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? मॉनिटर, प्रिंटर, प्लास्टर, ये सब आपके आउटपुट डिवाइस है, जबकि टच स्क्रीन, अब आप सबके फोन आजकल क्या है? टच स्क्रीन है। आप कोई भी चीज को टच करते हैं, नंबर मिलाते हैं फोन का तो टच करते हैं ना, तो टच स्क्रीन क्या हो गया आपके? ये इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस नहीं है, ठीक है। समझ में आ गया? टच स्क्रीन क्या है? एक इनपुट डिवाइस है, जबकि बाकी सारी क्या है? आउटपुट डिवाइस है। आपसे पूछा है कौन आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो टच स्क्रीन आपके आउटपुट डिवाइस नहीं है, option number B. Next question की तरफ चलते हैं स्टूडेंट हम।
टू जी स्पेक्ट्रम या फाइव जी, फोर जी जो आपके है, इसमें जी शब्द क्या है? जी का मतलब क्या होता है? ग्लोबल गवर्नमेंट जनरेशन गूगल, इसका मतलब होता है आपके जनरेशन, ठीक है, जनरेशन। अभी क्या है? फाइव जी जनरेशन है। नेक्स्ट, कंप्यूटर क्या है? आंकड़ों के भंडारण वाली एक सक्षम युक्ति है। कंप्यूटर को डिफाइन करिए। आंकड़ों के विश्लेषण करने में सक्षम है, गोपनीयता बनाए रखने में सक्षम है। गोपनीयता समझते हैं ना, मतलब प्राइवेसी, कभी-कभी वायरस द्वारा आक्रमित होता है। तो इसमें आपके हो जाएगा चारों, ये चारों बातें बिल्कुल सही हैं कंप्यूटर के लिए, एकदम चारों बातें बिल्कुल सही हैं भाई। वायरस भी आ जाता है, गोपनीयता भी बनाए रखता है, हमारे जो डेटा है उसको एनालाइज भी करता है और भंडार भी करता है, स्टोर भी करते हैं आप कंप्यूटर में, मेमोरी पूरी फुल हो जाती है, क्या करते हैं फिर, है ना। इंटरनेट क्या है बताइए, इंटरनेट क्या है? समुद्र में मछली पकड़ने का जाल है, बास्केटबॉल की प्रतिस्पर्धा का कोई नाम है, रेल लाइन में रेल के डिब्बों का स्थान का हिसाब रखने वाला है, या कंप्यूटर पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय सूचनाओं का तंत्र है। तो ऑब्वियसली आप देखते ही बता देंगे डी ऑप्शन है, कंप्यूटर पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय सूचनाओं का तंत्र है। डब्ल्यू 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 का आविष्कारक कौन है बताइए? डब्ल्यू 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 आप सब जानते हैं, इसका आविष्कारक कौन है? तो ये है Tim Berners Lee, world wide web. W W W की फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, वर्ल्ड वाइड वेब। इसको सामान्यतः वेब बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये इसके जो आविष्कारक हैं वो हैं Tim Berners Lee, option number B. Now the next question is W W W का विस्तृत रूप क्या है? World wide web, option number B. Now the next question is Indian Institute of Remote Sensing कहाँ है? Indian Institute of Remote Sensing Dehradun में है। ये चीजें आप याद कर लेगा, हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया है कि ये इंस्टीट्यूट कहाँ है, जैसे औषधि इंस्टीट्यूट कहाँ है, ठीक है, और ड्रग इंस्टीट्यूट कहाँ है, ये सब हो सकता है पूछ लिया जाए, तो इन्हें आप याद कर लेगा। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ आपके साबुन बनाने में यूज किया जाता है? बताइए, साबुन बनाने में कौन से पदार्थ का आप यूज करते हैं? तो ऑब्वियसली हम किसका यूज करते हैं साबुन बनाने में? वनस्पति तेल का यूज करते हैं। इसमें आपके ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, वनस्पति तेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपमार्जक क्या है आपके? डिटर्जेंट क्या होते हैं? जो डिटर्जेंट होते हैं वो क्या होते हैं? साबुन है, उत्प्रेरक है, शोधन अभी करता है। डिटर्जेंट क्या है आपके? शोधन अभी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अपमार्जक मैले कपड़ों से सरलतापूर्वक तेल निकाल देते हैं, अपमार्जक जल का पृष्ठ तनाव बना बढ़ा देते हैं। ऐसा कुछ नहीं है, ए सही है पर आर गलत है। पृष्ठ तनाव नहीं बढ़ाते हैं कोई भी अपमार्जक जो है वो जल का, लेकिन हाँ गंदगी वगैरह जो है आप डिटर्जेंट वगैरह यूज करते हैं तो गंदगी वगैरह बिल्कुल साफ हो जाती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है, बी नहीं है। नेक्स्ट, प्रजनन शक्ति किस विटामिन के अभाव से होती है? मतलब रिप्रोडक्टिव जो आपके चेंजेस आते हैं, प्रजनन शक्ति जो आपकी कम हो जाती है वो किस विटामिन की अभाव से होती है? तो आपको पता है विटामिन ई, ठीक है। नेक्स्ट इज, जठर रस किसे पचाता है? जो जठर रस होता है वो किसे पचाता है? तो वो आपके केवल प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है। नेक्स्ट इज, घर की सफाई में सबसे ज्यादा महत्व किसका है? घर की सफाई में क्या करना चाहिए? तो हमें दैनिक सफाई करनी चाहिए। नेक्स्ट, घर की सफाई का महत्व क्या है? मानसिक स्वास्थ्य के लिए, शारीरिक स्वास्थ्य के लिए, जीवन में आनंद की प्राप्ति के लिए, सभी के लिए। तो भाई सभी के लिए जो है घर की सफाई की जाती है। मन भी खुश रहे, शरीर भी खुश रहे, जीवन में आनंद बना रहे, सभी के लिए सफाई करी जाती है। नेक्स्ट, घर की सफाई करते समय कौन सी बातें ध्यान देने योग्य होती हैं कि सफाई क्रम अनुसार की जाए, गंदगी कम की जाए, सफाई के लिए उचित साधन। देखिए, अगर आप सफाई एक सीरियल से क्रम के अनुसार करेंगे ना, जैसे पहले आप बड़ी चीज़ों को झाड़ लेंगे, फिर जैसे पंखे वगैरह झाड़ लिए, फिर आप नीचे सफाई करेंगे। अब क्या पता आपने पहले सबसे पहले नीचे सफाई कर दी, एकदम क्लीन कर दी, फिर आप पंखा झाड़ रहे हैं तो क्या होगा, फिर गंदा हो जाएगा। तो एक क्रम के अनुसार सफाई की जाए तो ये बातें ध्यान रखनी चाहिए। उचित साधन भी हो सकता है, लेकिन उन्होंने सब ऑप्शन दिए नहीं, तो इसमें बेस्ट यही है। नेक्स्ट, फर्नीचर की दरार को भरने के लिए किसका यूज किया जाता है? तो लकड़ी का बुरादा जो होता है उसमें फेविकोल मिक्स करके जो है फर्नीचर की दरारों को भरा जाता है। नेक्स्ट इज, उत्तम गृह सज्जा के लिए क्या आ, जो है जरूरी है, इसेंशियल है? तो भाई अभिरुचि और सौंदर्य बोध। आपको इंटरेस्ट भी हो और आपको जो सौंदर्य है उसकी जानकारी भी हो कि कैसे आप अपने घर को सुंदर ब्यूटीफुल बना सकते हैं। नेक्स्ट, अनुरूपता को किस प्रकार से उत्पन्न किया जा सकता है? रेखा, आकार, बनावट, इन सभी के द्वारा आप अनुरूपता, हार्मनी ला सकते हैं। सब मैंने पढ़ाया हुआ है आपको। प्राकृतिक पर्यावरण प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है। ये थोड़ा सा ब्लर हो गया, कोई बात नहीं, मैं पढ़ देती हूँ। जो नेचुरल आपके पर्यावरण है वो डायरेक्ट रूप से किसको प्रभावित करता है? तो भाई जनसंख्या को भी करता है, खान पान को भी करता है, यातायात को भी करता है, तो सभी को करता है, ठीक है। नेक्स्ट इज, पर्यावरण का इनडायरेक्ट प्रभाव किस पे पड़ता है? जन सामान्य के धार्मिक जीवन पर, जन सामान्य की कलाओं पे, जन सामान्य के साहित्य पर, सभी पर। तो इनडायरेक्ट प्रभाव आपके सब पर पड़ता है भाई, हमारे जीवन के हर चीज पर। आज आपने जब कोरोना हुआ तो देखा सब पर प्रभाव पड़ा आपकी लाइफ के, डायरेक्ट इनडायरेक्ट दोनों तरीके से, तो सभी पर, ठीक है। सबसे अच्छा बजट कौन सा होता है? बेस्ट बजट कौन सा होता है? बिल्कुल बचकाना क्वेश्चन, बचत का बजट। चलिए, लेकिन इंपॉर्टेंट है, आया हुआ है। पारिवारिक बजट को प्रभावित करता है परिवार के सदस्यों का क्या? आत्म नियंत्रण, मतलब अपने ऊपर कंट्रोल, दूरदर्शिता, मितव्ययिता, सभी, ठीक है। ये सारे ऑप्शंस क्या हैं? ठीक है। नेक्स्ट इज, बचत का सही विनियोग क्या है? ब्याज पर धन देना, कोई वस्तु खरीद कर रखना, बचत पत्र खरीदना या बचत खाते में जमा करना। तो क्या हो सकता है बचत का सही विनियोग? आप बचत खाते में जमा भी कर सकते हैं, ठीक है, बचत पत्र खरीद भी सकते हैं, इसमें दोनों ही चीजें सही हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे ऐसे नहीं दिया है ये भी करके, वैसे दोनों ही बातें ठीक हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बचत का प्रमुख प्रयोजन क्या है? बचत आप करते क्यों हैं? क्योंकि भविष्य के लिए और एकदम से आने वाली व्यय को आप क्या कर सकें, मैनेज कर सकें, कंट्रोल कर सकें, इसके लिए बैलेंस कर, कर सकें, इसके लिए करते हैं बचत।
विभक्त मस्तिष्क शोधों में ये पता चला है। देखिए आपके जो ब्रेन होता है ना, ब्रेन मस्तिष्क जिसे आप बोलते हैं, इसके दो हेमिस्फेयर होते हैं, मतलब दो गोलार्ध होते हैं, ठीक है, एक दायां एक बायां, और दोनों जो है एक फीते कॉर्पस कैलोसम से जुड़े हुए होते हैं। ये बहुत डिटेल्ड में है लेकिन मैं बता देती हूँ, ये पता चला है कि दोनों गोलार्ध की जो अलग अलग विशेषताएं होती हैं, बिल्कुल इंपॉर्टेंट बात है, दोनों की अलग अलग होती हैं, ठीक है, बी ऑप्शन हो जाएगा। एड्रो एड्रेनोजेनाइटल संलक्षण क्या है, ये सिंड्रोम क्या है? देखिए ये जो है आपके एड्रेनल ग्लैंड से रिलेटेड है। तो जो एड्रेनल ग्लैंड होती है जो आपके किडनी के ऊपर होती है, गुर्दे के ऊपर होती है, उसमें जो एंड्रोजेनिक हार्मोन होता है जब उसकी सामान्य से भी ज़्यादा मात्रा हो जाती है, मतलब वो बहुत ज़्यादा मात्रा में सिक्रीट होने लगता है, तो आपके एड्रेनोजेनाइटल सिंड्रोम हो जाता है, या एड्रेनोजेनाइटल संलक्षण इसे आप हिंदी में बोल सकते हैं, ये प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। तो जो आपके एंड्रोजेनिक हार्मोन होता है उसकी सामान्य से भी मात्रा अधिक हो जाती है बॉडी के अंदर, क्यों, जो कि किससे सिक्रीट होता है, एड्रेनल ग्लैंड कहाँ पाई जाती है, वृक्क के ऊपर, किडनी के ऊपर पाई जाती है, गुर्दे के ऊपर पाई जाती है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटराइज्ड एक्सियल टोकोग्राफी। यहाँ पे टोमोग्राफी है, ये टोकोग्राफी नहीं है, टोमोग्राफी है। इसको आप सीएटी बोलते हैं, जो सीटी स्कैन होता है ना, सीटी स्कैन, इसको पहले सीएटी स्कैन बोला जाता था, अब सीटी स्कैन बोलते हैं। तो आपको पता है इसको, इसके जो फुल फॉर्म है वो है कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफी, और सीएटी की बात करेंगे तो कंप्यूटराइज्ड एक्सियल टोमोग्राफी, टोगोग्राफी नहीं है, दैट इज टोमोग्राफी, टोमो, ये मतलब राइटिंग में यहाँ पे प्रॉब्लम है, टोमोग्राफी। तो ये क्या करता है, तंत्रिका आवेग को मापने का एक तरीका है। सीटी स्कैन तो आप जानते हैं, ब्रेन, ब्रेन के डैमेज, उसके किसी भी तरीके की बोन डैमेज ब्रेन में कुछ भी चेक करने के लिए आपके सीटी स्कैन किया जाता है। ओके, शाब्दिक सीखना विधि का उपयोग प्रेरित करने में नहीं किया जा सकता। अब आप किसी को शब्दों से सिखा रहे हैं तो किस में नहीं कर सकते, भोजन पानी से वंचन में नहीं कर सकते। बाकी दंड, पुरस्कार, चिंता, ये सब आपको समझ में आ रहे होंगे, ऑप्शन एक दूसरे से रिलेट कर रहे हैं, लेकिन भोजन पानी से वंचन ऐसा कुछ नहीं होगा, तो वी ऑप्शन सही हो जाएगा। सजावट के सिद्धांत के तत्व क्या क्या हैं, तो आपको पता है कि ये सभी जो हैं सजावट के सिद्धांत के तत्व हैं। अनुपात, संतुलन, प्रभाव, सभी आपके सजावट के सिद्धांत के तत्व हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कालीन की सफाई कैसे करनी चाहिए? कड़े ब्रश से, मोटे ब्रश से, नरम ब्रश से, फूल झाड़ू से, तो नरम ब्रश से करनी चाहिए। Now the next question is, एक भाग ऑक्सीजन दो भाग हाइड्रोजन से क्या बनता है? H के कितने हैं, दो मॉलिक्यूल्स, ऑक्सीजन का एक, क्या बन गया, जल, एच टू ओ, ठीक है। एक भाग ऑक्सीजन दो भाग हाइड्रोजन बनेगा जल। जल विभिन्न रूप पर धरती पर पाया जाता है, जैसे किन किन रूप में पाया जाता है, बर्फ भी, जल भी, वाष्प भी, सभी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, रासायनिक पदार्थ जिनका प्रयोग जल के शुद्धिकरण में करते हैं, तो सभी हो जाएगा, bleaching powder, potassium permanganate, chlorine gas, सभी हो जाएगा। नेक्स्ट इज, लाल रंग की दवा का दूसरा नाम क्या है, तो पोटेशियम परमैंगनेट। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुंह जीभ की सफाई करनी चाहिए, कब कब करनी चाहिए, तो भाई भोजन के बाद भी करो, रात्रि भोजन के बाद भी करो, सुबह भी करो, सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज, दांतों को स्वस्थ रखने के लिए कैसा पोषण अच्छा होता है? तो कैल्शियम भी हो, विटामिन भी हो, दोनों चीजें हो, विटामिन सी भी हो, सभी, ठीक है। नेक्स्ट इज, पसीना हमारे त्वचा से बाहर आता है कैसे? छिद्रों के द्वारा, ठीक है, छेद होते हैं हमारी बॉडी में छोटे छोटे। वातावरण में जो नाइट्रोजन होती है, जिसे हम नाइट्रोजन फिक्सेशन की प्रोसेस बोलते हैं, वो आपकी मिट्टी के भीतर पहुंच जाती है। ये काम कौन करता है? मैंने आपको पढ़ाया है, राइजोबियम नामक जीवाणु बैक्टीरियाज होते हैं, ये करते हैं, ठीक है। जानवर मनुष्य पेड़ नहीं करते, जीवाणु पाए जाते हैं आपके मिट्टी में, वो करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस एक अशुद्ध गैस है। कैसी गैस है? अशुद्ध है, ठीक है। नेक्स्ट इज, कठोर खारा जल खनिज पदार्थों के मिलने से बनता है। ये पदार्थ कौन कौन से हैं? Calcium carbonate, magnesium carbonate, sodium sulphate, तो ये सभी हो जाएंगे, ठीक है। Now the next question is, dash बेचैनी की वह स्थिति है जिसमें शरीर के सामान्य रूप से कार्य करने की स्थिति बिगड़ जाती है। तो कब आप जो है आपका बॉडी आपको सपोर्ट नहीं करती? जब आप किसी भी तरीके से रोग हो जाते हैं, कोई बीमारी आपको हो जाती है, तब वो हो जा, ऐसी बेचैनी आपको होती है कि जो आप है नॉर्मली वर्क नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, मलेरिया होने का पता कैसे पता चलता है? तो आप ब्लड की जांच कर सकते हैं जिससे मलेरिया का पता चल जाता है। खुजली की बीमारी कैसे फैलती है? कीट के काटने से, कुत्ते के काटने से, संक्रमित व्यक्ति के संपर्क से। तो ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर सी, अगर कोई भी व्यक्ति संक्रमित है खुजली से, फंगल डिजीज है, आप उसके संपर्क में आएंगे तो हो सकती है। बैसिलस कैलेमिटी गुरीन वैक्सीन का उपयोग किसके इलाज के लिए किया जाता है? बैसिलस कैलेमिटी गुरीन बी सी जी का यूज टीबी की बीमारी को क्योर करने में किया जाता है। बीसीजी का टीका बच्चों को लगाया जाता है। टीबी रोग में सबसे ज्यादा क्या प्रभावित होते हैं? तो टीबी रोग में सबसे ज्यादा आपके लंग्स प्रभावित होते हैं, फेफड़े, लंग्स में बहुत ज्यादा इफेक्ट होता है टीबी का। नेक्स्ट इज, पीलिया किस पर असर करता है? पीलिया डिजीज का असर आपके लीवर पर पड़ता है, यकृत पर पड़ता है, ठीक है। डैश बड़ा आकार ले लेती है जब व्यक्ति को मलेरिया होता है। इनमें से कौन सा जो है बड़ा आकार ले लेगी? तो प्लीहा, स्प्लिन, क्या बोलेंगे इसे? स्प्लिन, ये बड़ा आकार ले लेती है जब व्यक्ति को मलेरिया हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यही है आज का लास्ट क्वेश्चन वीडियो का। तो स्टूडेंट वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और थैंक यू सो मच आप सभी का पढ़ने के लिए और ध्यान देने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, मॉडल पेपर नंबर थ्री के साथ। तब तक आप लोग पढ़ते रहिए, प्रीवियस वीडियोस को भी देखते रहिए जो आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगी। Thank you so much.